Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना pharmacy law and ethics का चैप्टर नंबर टू का लेक्चर नंबर थर्ड, जो कि लास्ट लेक्चर है इस चैप्टर का, ठीक है ना। अ, 2015 में pharmacy practice regulation को लेकर के कुछ, अ, चीजें आई थी, ठीक है, कि किस तरीके से फार्मेसी प्रैक्टिस को बढ़ावा मिले और है ना एक फार्मेसी जो हमारा प्रोफेशन है वो उसका जो स्तर है उसको बढ़ाया जा सके। तो उसी को लेकर के कुछ बातें थी यहाँ पर, तो आप उसको समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है वो सारी बातें। तो देखो क्या कह रहा है यहाँ पर, the new pharmacy practice regulation, pharmacy practice का रेगुलेशन, रेगुलेशन मतलब उसका कंट्रोल, किस तरीके से उस फार्मेसी प्रैक्टिस को कंट्रोल किया जाना चाहिए, ठीक है। 2015 में आया था ये, इसीलिए 2015 कहा गया है इसको, ठीक है ना। Was enforced by pharmacy council of India, किसके द्वारा लाया गया है ये? Pharmacy council of India to regulate pharmacy practice in India, ताकि फार्मेसी प्रैक्टिस को थोड़ा सा रेगुलेट किया जा सके, ठीक है ना। थोड़ी सी कहीं ना कहीं जो फार्मेसी प्रोफेशन की जो अवस्था है या यूं कह लो कि जो स्थिति है थोड़ी खराब है अपनी कंट्री में कंपेयर टू डेवलप्ड कंट्री, ठीक है। तो क्या कह रहा है आगे, ये पीसीआई ने ऐसा क्यों किया है, तो देखो क्या कह रहा है, in exercise of the power, अपनी पावर का एक्सरसाइज करते हुए, इस्तेमाल करते हुए, क-, जो किसने दी है, conferred by section 10 and 18 of the pharmacy act 1948, जो समझ चुके हैं हम लोग बहुत अच्छे से, ठीक है ना। पावर का इस्तेमाल करते हुए और सेक्शन 10 और 18 के तहत जो कि फार्मेसी एक्ट 1948, 8 ऑफ 1948, एक्ट नंबर 8 1948 का, तब pharmacy council of India PCI ने, है ना, पीसीआई का गठन ही किसके तहत हुआ है, फार्मेसी एक्ट के तहत हुआ है। ये सब बातें जानते हैं हम लोग। With the approval of the central government hereby makes the following regulation, उस तरीके से उसने सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल से ये सारे रेगुलेशन किए हैं। टोटल जो थे उसने जो रेगुलेशन आया था हमारे पास, अगर पूरा, अ, पीडीएफ अवेलेबल है नेट पे, बहुत लंबा चौड़ा है, ठीक है। तो यहां पर क्या है, उसमें टोटल 9 चैप्टर थे, चैप्टर 1 2 3 4 5 6, अलग अलग चैप्टर में अलग अलग बातें की गई थी। तो देखो यहां पर क्या है एक्चुअली, चैप्टर 1 के अंदर क्या था, short title and commencement and definition. Chapter 1 के अंदर शॉर्ट टाइटल कुछ बातें थी जो अपने इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, कब कमेंस होगा, ठीक है ना, कब स्टार्ट होगा, और कुछ डेफिनेशन का जिक्र था। डेफिनेशन हम यहाँ पढ़ेंगे, देखेंगे कि डेफिनेशन क्या है, पीसीआई के अकॉर्डिंग कुछ डेफिनेशन जो उन्होंने दी है रेगुलेशन में, उससे क्या मतलब है, ठीक है। फिर चैप्टर 2 में code of pharmacy ethics, pharmacy के एथिक्स क्या होंगे, ड्यूटीज ऑफ रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के बारे में जिक्र किया उन्होंने, ड्यूटीज ऑफ रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के बारे में जिक्र किया, ये पेशेंट को लेकर के था, ये जनरल ड्यूटी के बारे में बात थी। Responsibility of registered pharmacist to each other, एक दूसरे के लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके बारे में यहां पर बताया गया है। Duties of registered pharmacist to the public and to the profession, public और प्रोफेशन के बीच में क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेंगी, ठीक है। अनएथिकल एक्ट, कौन कौन से काम करोगे जो कि अनएथिकल के अंदर काउंट किए जाएंगे। मिसकंडक्ट, कौन कौन से काम करोगे जो मिसकंडक्ट कहलाएंगे, और क्या पनिशमेंट और डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा अगर ऊपर दो काम करते हुए पकड़े जाते हो तो। तो ये सारी बातें इन्होंने 9 चैप्टर के अंदर कवर करी है, ठीक है।
तो चैप्टर वन के अंदर कुछ डेफिनेशन दी है जिनमें काफी सारी हम लोग जानते हैं, लेकिन इस एक्ट के तहत तो डेफिनेशन क्या है उनको एक बार हम वापस से रिपीट कर लेते हैं, काम आती है डेफिनेशन, काफी इंपॉर्टेंट है ये। तो act means the pharmacy act 1948, 8 of 1948, 8 मतलब एक्ट नंबर 8, आठवां एक्ट 1948 का, ठीक है ना। तो एक्ट मींस, uh, फार्मेसी एक्ट, यानी कि फार्मेसी जो रेगुलेशन है, pharmacy practice regulation 2015, उसमें जहां कहीं भी एक्ट की बात आएगी, क्या आएगी बात, एक्ट, उसका एक्ट का मतलब क्या होगा, फार्मेसी एक्ट 1948, ठीक है। Practice of pharmacy means, pharmacy practice का मतलब क्या है, क्या समझें इससे हम, उसने क्या डिफाइन किया है फार्मेसी प्रैक्टिस से, ये सब चीजें समझनी है। क्या फार्मेसी प्रैक्टिस का मतलब क्या है, इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन मतलब किसी चीज को एक्सप्लेन करना, इवैल्यूएट करना, जांचना, इंप्लीमेंटेशन लागू करना, इंप्लीमेंट करना मतलब अप्लाई करना of medical order. Medical order जो आते हैं, मेडिकल ऑर्डर है ना, जिसमें हम लोग, अ, जनरल वाले, अ, जनरल वे में बात करें तो जो प्रिस्क्रिप्शंस होते हैं उनको इंटरप्रेट करना, एक्सप्लेन करना, इवैल्यूएट जांचना और अप्लाई करना, dispense of prescription drug order etcetera, है ना। इन सब चीजों को सीधी सी बात यह है, जो प्रिस्क्रिप्शन आया है उसको पढ़ करके, यानी कि ओवरऑल बात यह करना चाहता है कि उसको पढ़ करके क्या देना है, दवाई देनी है, सीधी बात हम बात की जाए तो। लेकिन उसमें दवाई देने का तरीका होता है, जब पहले तो उसको पढ़ेगा, इंटरप्रेट करेगा, जांचेगा, सही है, इंप्लीमेंट, इंप्लीमेंटेशन है ना, उसको फिर इंप्लीमेंट करेगा, ठीक है, डिस्पेंस करेगा। तो ये सब बातें स्टेप बाय स्टेप होती है, तो ये सारे टर्म्स स्टेप बाय स्टेप इस्तेमाल होते हैं। Now second क्या काम है, participation in drug and device. देखो ये बात ध्यान रखना, ज्यादातर क्या होता है शॉर्ट टर्म में पढ़ते हो बच्चे लोग तो केवल ड्रग ड्रग पढ़ लेते हैं, डिवाइस भी इसके अंदर काउंट होते हैं। कौन से डिवाइस? डिवाइस मतलब यंत्र। कौन से यंत्र? वो सारे यंत्र जो किसी पेशेंट को उसकी डिजीज में सुधार के लिए होते हैं ना। यंत्र की बात करें, जैसे किसी का हार्ट में पेसमेकर पड़ा हुआ है, ठीक है ना, किसी के कान की मशीन लगी हुई है, तो ये सारे यंत्र के अंदर काउंट होते हैं और ये सब फार्मासिस्ट की कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो कह रहा है participation in drug and device selection, कौन सा ड्रग और डिवाइस सिलेक्ट किया जाएगा, ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, ड्रग कैसे दी जाएगी, ड्रग रेजिमेंट, ड्रग का पूरा थेरेपी क्या रहेगी, उसका रिव्यू एंड ड्रग और ड्रग रिलेटेड रिसर्च, या ड्रग या ड्रग से रिलेटेड कोई रिसर्च है, उन सब में क्या करेगा ये, पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है ना। Then उसके बाद क्या है, प्रोविजंस ऑफ पेशेंट काउंसलिंग, यानी कि पेशेंट की काउंसलिंग का प्रावधान है यहां पर, वो पेशेंट की काउंसलिंग कर सकता है। And the provision of those services necessary to provide pharmaceutical care, और उन सब सर्विसेज का भी, उन सब सेवाओं का भी प्रावधान है जो कि जरूरी है फार्मास्यूटिकल केयर के लिए, पेशेंट के फार्मास्यूटिकल केयर के लिए जो सर्विसेज जरूरी है वो सब भी रहेंगी इसके अंदर, in all areas of patient care including primary care.
क्लियर है? और चौथे में क्या है? Responsibility of compounding and labelling of drug. Responsibility है उसकी कंपाउंड करना और लेबल करना। ड्रग एंड डिवाइस, देखो ड्रग एंड डिवाइस एक साथ इस्तेमाल होता है, कैसे डिवाइस मतलब कैसे इस्तेमाल किया जाएगा डिवाइस वगैरह सारी बातें हैं। Proper and safe storage of drug, drug का स्टोरेज सेफ कैसे होगा, devices, drug and devices and maintenance of proper records for them, और उनका एक प्रॉपर रिकॉर्ड उसको रखना है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है compounding and labelling of drug and device, provision है पेशेंट काउंसलिंग का, ठीक है, participation in drug and device selection, एक एक लाइन में अगर तुम लोग याद करना चाहते हो, इंटरप्रेटेशन, ये लाइन पूरी याद करनी पड़ेगी, इंटरप्रेट करना, एवोल्यूएट करना, implementation of medical orders, dispensing of prescription and drug orders. Clear है? तो फार्मेसी प्रैक्टिस के अंदर ये सारी चीजें काउंट होती हैं, ये सब फार्मेसी प्रैक्टिस के अंदर आती हैं। आगे आते हैं, अब देखो कुछ लोग बच्चे लोग पढ़ते तो होंगे लेकिन कंफ्यूज रहते होंगे एक कंपाउंडिंग वर्ड में और एक डिस्पेंसिंग वर्ड में, है ना। कुछ लोग को आ गया होगा अच्छे समझ में। अब देखो इसकी भी डेफिनेशन दे रखी है, तो क्यों ना उसको हम उसी के तहत समझें क्या लिखा है इन्होंने। इसका मतलब क्या है? प्रिपरेशन, मिक्सिंग, असेंबलिंग, प्रिपेयर करना है, मिक्स करना, असेंबल, पैकिंग और लेबलिंग ऑफ अ ड्रग और डिवाइस। किसी ड्रग और डिवाइस को प्रिपेयर करना, मिक्स करना, असेंबल करना, पैक करना और लेबल करना, ये कंपाउंड है। एक तरह से कह लो कि शॉर्ट फॉर्म में कहा जाए तो दवाई को बनाने की वाली बात आ गई, ठीक है। Dispensing means interpretation, evaluation, supply and implementation of a prescription. Dispense करने का मतलब क्या हो गया, ये तो उसने बना दिया, अब देने की जब बात आती है तो उसे वो क्या करेगा, इंटरप्रेट करेगा, एवैल्यूएट करेगा, जांचेगा, सप्लाई देगा, इंप्लीमेंटेशन करेगा, drug order including the preparation and delivery of a drug और डिवाइस, ठीक है ना। प्रिपरेशन और डिलीवरी ऑफ ड्रग दोनों आ जाती है इसके अंदर। To a patient in a suitable container, एक सुटेबल कंटेनर में है ना, दवाई को पीस पास के मिला मुला के कंटेनर में देना, अप्रोप्रिएटली लेबल्ड, जो कि अप्रोप्रिएटली लेबल्ड होगा, for subsequent administration to a patient. Subsequent मतलब लगातार, किसी शीशी में होना चाहिए ताकि बार बार उसमें से वो खा सके, ठीक है ना। तो कंपाउंड मतलब बनाना हो गया, डिस्पेंस मतलब देना हो गया। शॉर्ट फॉर्म में अगर बात को समझा जाए, कंपाउंड मतलब बनाना और डिस्पेंस मतलब देना हो गया। बात समझ में आ गई, ठीक है ना। आगे आता है डिस्ट्रीब्यूट से क्या मतलब रहेगा, डिस्ट्रीब्यूट से मतलब रहेगा डिलीवरी ऑफ ड्रग और डिवाइस। ड्रग की डिलीवरी या डिवाइस से हम लोग क्या समझेंगे, डिस्ट्रीब्यूट को समझेंगे। Other, other than by administering और डिस्पेंसिंग, ये वो, अ, ड्रग और डिवाइस की डिलीवरी है जो ad-, uh, other than by administering और डिस्पेंसिंग, डिस्पेंसिंग और एडमिनिस्ट्रिंग यानी कि जो, अ, एडमिनिस्टर की गई है, डिस्पेंस की गई, उनसे अलग हटके उनकी बात हो रही है डिस्ट्रीब्यूट की, ठीक है। पेशेंट काउंसलिंग, पेशेंट की काउंसलिंग समझते ही हो, पेशेंट को काउंसिल करना सारी बातों से है ना। इसका मतलब क्या है, means the oral communication by the pharmacist of information, ठीक है ना, ओरल कम्युनिकेशन, सीधी बात आ गई, मुंह से वार्तालाप कर रहा है पेशेंट के साथ, क्या सही है आपके लिए, क्या सही नहीं है। तो वही कह रहा है patient counselling, counselling means the oral communication by the pharmacist of information to the patient in order to ensure proper use of drug and devices. ठीक है ना, ओरल कम्युनिकेशन करेगा जिससे कि जो फार्मासिस्ट है इंफॉर्मेशन दे सके पेशेंट को इन ऑर्डर टू सुनिश्चित, ताकि सुनिश्चित कर सके कि ड्रग और डिवाइस का प्रॉपर इस्तेमाल कर सके कोई पेशेंट। ये हो गया पेशेंट काउंसलिंग। बात समझ में आ रही है ना? फार्मास्यूटिकल केयर से क्या मतलब है, है ना, ये सब बातें हम लोग कहीं ना कहीं बार बार पढ़ते आते थे, हम लोग प्रॉपर डेफिनेशन शायद नहीं लिखी थी कहीं पर, तो ये सब यहाँ कवर हो जाएंगी। Pharmaceutical care means the provisions of drug therapy and other patient care service intended to achieve outcome related to the care और प्रिवेंशन ऑफ अ डिजीज। यानी फार्मास्यूटिकल केयर में क्या आ जाएगा, ऐसे प्रावधान, प्रावधान ऑफ ड्रग थेरेपी, यानी ड्रग थेरेपी के, ड्रग थेरेपी और patient care service, drug therapy यानी ड्रग दी जा रही है और पेशेंट का ध्यान रखा जा रहा है, ऐसी सर्विसेज, इन सबको मिला करके, और उनका मकसद क्या होगा, अचीव करना है हमें केयर और prevention of a disease, patient की केयर करनी है प्रिवेंशन ऑफ डिजीज, यानी कि ओवरऑल पेशेंट की देख रेख में जितनी चीजें इस्तेमाल हो रही हैं ड्रग थेरेपी से लेकर के पेशेंट केयर सर्विस, वो सब तुम्हारी किसके अंदर काउंट की जाती हैं, फार्मास्यूटिकल केयर। यानी कि हम कह सकते हैं, इसको ऐसे समझ सकते हैं हम लोग कि एक जो पेशेंट एडमिट हो जाता है हॉस्पिटल के अंदर, उसके बाद जो फार्मासिस्ट होते हैं वहां के क्या काम करेंगे, उनको दवाइयां भी देंगे, उनका ध्यान भी रखेंगे, क्या करना है क्या नहीं करना है, कैसी बात है, सब बातें वो सब मिला करके, सब मिला करके किसके अंदर आ जाएगा, फार्मास्यूटिकल केयर के अंदर आ जाएगा। ठीक है ना। एलिमिनेशन और रिडक्शन ऑफ पेशेंट सिम्टम्स, ठीक है, और अरेस्टिंग और slowing of a disease process as defined by the pharmacy council of India. ठीक है ना, तो वही साफ बात कह रहा है, ड्रग थेरेपी होनी चाहिए, उसमें फार्मास्यूटिकल केयर में क्या आ जाएगी, ड्रग थेरेपी, ठीक है, और पेशेंट केयर सर्विस इंटेंडेड, वो सर्विस का मकसद क्या होगा, to achieve outcome related to, हमें एक आउटकम चाहिए रिलेटेड टू केयर और प्रिवेंशन ऑफ ए डिजीज, उसमें क्या होगा, केयर होगा और डिजीज का प्रिवेंशन होगा। एलिमिनेशन और reduction of patient symptom, elimination हो जाए या कम हो जाए पेशेंट के सिम्टम, या अरेस्टिंग और slowing of disease process, disease रुक जाए या धीमी पड़ जाए, as defined by the pharmacy council of India. यानी कि सीधी सी बात है, पूरा मत लिखना, यहां तक लिख के तुम लोग चाहो तो छोड़ सकते हो। फार्मेसी प्रैक्टिशनर से क्या मतलब है? ओके, मींस एन इंडिविजुअल, एक इंसान, वो कम्युनिटी फार्मासिस्ट हो सकता है, हॉस्पिटल फार्मासिस्ट हो सकता है, क्लिनिकल फार्मासिस्ट हो सकता है, ड्रग इन्फॉर्मेंट फार्मासिस्ट हो सकता है। तो फार्मेसी प्रैक्टिशनर कौन-कौन हो सकते हैं? कम्युनिटी फार्मासिस्ट में जो बैठ रहा है, यानी कि जो मेडिकल स्टोर पे फार्मासिस्ट बैठ रहा है, हॉस्पिटल फार्मेसी में जो फार्मासिस्ट बैठ रहा है, क्लिनिकल फार्मासिस्ट में जो फार्मासिस्ट बैठ रहा है क्लिनिकल फार्मेसी में, ड्रग इंफॉर्मेशन के टाइम पे जो फार्मासिस्ट ड्रग इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये सब लोग फार्मेसी प्रैक्टिशनर कहलाते हैं।
करंटली लाइसेंस्ड, और जिनको अभी अभी लाइसेंस मिला है, अभी अभी का मतलब ये नहीं कि तुरंत अभी मिला है, करंटली लाइसेंस मतलब उनको लाइसेंस मिल चुका है। रजिस्टर्ड और अदरवाइज ऑथोराइज, या तो रजिस्टर्ड हो या उनको ऑथोराइज, अथॉरिटी हो अंडर द एक्ट के तहत उनको अथॉरिटी हो ये काम करने की। To counsel and administer drug in the course of profession practice, उनको अथॉरिटी हो या रजिस्टर हो, क्या करने के लिए, काउंसल करें या एडमिनिस्टर ड्रग को समझाएँ या दें, ठीक है ना, in the course of profession, अपने प्रोफेशन के दौरान ड्रग को समझाना या देना, जो ये काम करेंगे इनकी अथॉरिटी होनी चाहिए, ऐसे लोगों को फार्मेसी प्रैक्टिशनर कहा जाएगा। क्लियर है? फार्मेसी प्रैक्टिशनर, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, इसकी डेफिनेशन हम लोग जानते ही हैं, means a person whose name is for the time being entered in the register, है ना, जिसका नाम रजिस्टर में एंटर किया गया है, ऑफ द स्टेट, किसी स्टेट में जिसमें कि वह किसी टाइम बीइंग उसमें रह रहा है या अपना प्रोफ-, आ, फार्मेसी ऑफ प्रोफेशन को कैरी कर रहा है या बिजनेस ऑफ फार्मेसी को चला रहा है, ठीक है, अंडर द फार्मेसी एक्ट 1948, यानी कि 1948 के तहत किसी का नाम रजिस्टर किया गया है किसी स्टेट में जिसके अंदर वो रह रहा है या जिस स्टेट में वो काम कर रहा है या जिस स्टेट में अपना फार्मेसी का प्रोफेशन चला रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट कहलाएगा। बात समझ में आ रही है? प्रिस्क्रिप्शन, देखो प्रिस्क्रिप्शन को लेके भी हम लोगों ने कॉलेज में बातें कर रखी हैं, साफ साफ यहाँ स्पष्ट कर रखा है प्रिस्क्रिप्शन को लेकर के। प्रिस्क्रिप्शन मीन रिटर्न और इलेक्ट्रॉनिक डायरेक्शन। इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है, आजकल कंप्यूटराइज चलता है सब कुछ, है ना। From a registered medical practitioner और अदर प्रॉपरली लाइसेंस्ड प्रैक्टिशनर्स, है ना, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर यानी कि डॉक्टर्स के द्वारा, फ्रॉम एक डॉक्टर से या कोई और लाइसेंस प्रैक्टिशनर है सच एज डेंटिस्ट, वेटरिनरी, है ना, या ये हो सकते हैं एटसेट्रा, टू अ फार्मासिस्ट। एक रिटर्न डॉक्यूमेंट या रिटर्न इलेक्ट्रॉनिक डायरेक्शन होता है जो कि डॉक्टर की तरफ से फार्मासिस्ट को दिया जाता है। टू कंपाउंड एंड डिस्पेंस, अब कंपाउंड डिस्पेंस बातें समझ में आती हैं, a specific type and quantity of preparation और pre fabricated drug to a patient, है ना, कि वो कंपाउंड करे, डिस्पेंस करे या specific type and quantity of a preparation, है ना, या तो वो दवाई को बनाएगा इसके हिसाब से जिसने बोला कि इतनी इतनी क्वांटिटी लेकर के दवाई बना दो और दे दो, या प्री फैब्रिकेटेड ड्रग जो पहले से रेडीमेड आ रहे हैं कंपनी के द्वारा, वो पेशेंट को देना रहेगा उसको, ठीक है ना। अब टाइप्स ऑफ प्रिस्क्रिप्शन की बात करें तो तीन टाइप की होती हैं। Prescription for extemporaneous preparation, extemporaneous होती है जो बनाई जाती हैं, है ना, मिला करके, मतलब फुल डोज में आती है, मान लो एक डब्बा ये है, एक डब्बा ये है, एक डब्बा ये है, ठीक है, आती हैं ये, तुम लोगों को नहीं पता, इन सब में से मिला करके निकाल निकाल करके एक डोज बनाया और पेशेंट को दे दिया, ये हो गया एक्सटेम्पोरेनियस, ठीक है। Prescription for official preparation, official जो अपनी, अ, फार्माकोपिया वगैरह में लिखी हुई है उसके हिसाब से बना दे, या prescription for patent preparation, already जो आ रही है मेडिसिन दवाइयों मार्केट में आ रही है, पेटेंटेड है, वो उठा करके सीधा दे देगा। तो तीन तरीके के प्रिस्क्रिप्शन, प्रिस्क्रिप्शन हो सकते हैं, ठीक है, एक्सटेम्पोरेनियस, ऑफिशियल या पेटेंट प्रिपरेशन, तीन टाइप की प्रिस्क्रिप्शंस हो सकती हैं जिसके अंदर अलग अलग प्रिपरेशन होती है, उसी हिसाब से हमारा क्या हो जाता है, प्रिस्क्रिप्शन हो जाएगा। अब प्रिस्क्रिप्शन की बात करें अगर, तो उसके देखो कितने पॉइंट है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। क्या क्या होता है, प्रिस्क्राइबर ऑफिस इंफॉर्मेशन रहेगा, जो प्रिस्क्रिप्शन रहता है यानी कि डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन का मतलब जो डॉक्टर का पर्चा होगा, क्या रहेगा उसमें, उसके ऑफिस की इंफॉर्मेशन रहेगी, name, qualification, address and registration number. Patient information रहेगी, name, address, age, sex, reference number, ठीक है, डेट रहेगी। उसके बाद आर एक्स सिंबल, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सुपरस्क्रिप्शन कहते हैं, पढ़ चुके हैं ये। मेडिकेशन प्रिस्क्राइब्ड, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इनस्क्रिप्शन कहते हैं, कौन सी मेडिकेशन लिखी गई है। डिस्पेंसिंग डायरेक्शन टू फार्मासिस्ट, किस तरह से डिस्पेंस करना है वो डायरेक्शन बताया जाता है फार्मासिस्ट को, जिसको हम लोग सबस्क्रिप्शन कहते हैं। Direction for patient to be placed on the label, label के ऊपर प्लेस किया जाता है कि पेशेंट के लिए क्या डायरेक्शन होंगे। फिर क्या रहता है, refill, special labelling and और द अदर इंस्ट्रक्शन। रिफिल करना है मतलब वापस से दवाई देनी है या कोई स्पेशल लेबलिंग करनी है, उसका इंस्ट्रक्शन रहता है। और नाइन्थ नंबर पे आता है प्रिस्क्राइबर सिग्नेचर एंड लाइसेंस, और ठीक है, drug enforcement agency number as required, है ना, ड्रग इन्फोर्समेंट एजेंसी है ना, जो एजेंसी होती है जो कंट्रोल करती है, ठीक है ना, अगर वहां से पर्चा आ रहा है तो या तो उसका नंबर रहेगा या प्रिस्क्राइबर सिग्नेचर, जनरली डॉक्टर का क्या रहता है, सिग्नेचर रहता है, तो ठीक है, ठीक है ना। तो ये टोटल नौ पॉइंट है, तुम्हें ध्यान रखने हैं कि एक प्रिस्क्रिप्शन के अंदर टोटल नौ पॉइंट होते हैं, ठीक है। इसमें कोई चीज जरूरत नहीं तो हट सकती है, मान लो इसकी जरूरत नहीं तो हट गया, ये देखो ये तो रहेगा ही रहेगा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ये तो रहेंगे रहेंगे, और ये साइन भी रहता ही रहता है। अब इन दोनों में जरूरत है तो ठीक है, अदरवाइज ये कॉमन सब में होते हैं करके जरूरत पड़ने पर टोटल नौ पॉइंट बनेंगे हमारे, ठीक है ना। ये बिल्कुल हमारा क्या है, जो pharmacy practice regulation 2015 है, ठीक है ना, उसके तहत यहां पर ये सारी की सारी बातें जो हैं लिखी गई हैं, बिल्कुल उसी की चीजें यहां पर रखी गई हैं, ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्ट चीजें। अब देख लो, ये तो हो गया डेफिनेशन। उसके बाद अगर मैं बात करूं, हम्म, हाँ, उसके बाद अगर मैं बात करूं, हमारे पास टोटल कितने थे, नाइन चैप्टर थे। कितने चैप्टर थे, नाइन चैप्टर्स थे, है ना। टोटल हमारे पास कितने चैप्टर है, नाइन चैप्टर्स हैं। तो हमने पहला चैप्टर कवर कर लिया किसका, डेफिनेशन का। अब बाकी के जो नौ चैप्टर हैं, है ना, इनको हम लोग शॉर्ट में देखते हैं कि ये कहना क्या चाहते हैं, एक एक करके फटाफट देख लेते हैं। Important provisions of pharmacy practice regulation 2015, ठीक है ना। मतलब अगर तुम पूरा पढ़ोगे उसको, जो पूरा उसका लेने जाओगे तो कम से कम पंद्रह बीस पन्नों का बनेगा जाकर के, ठीक है ना। तो यहां पर हम देखते हैं खास खास बातें। तो अगेन हमको एक बात पता है, the new pharmacy practice regulation है ना, pharmacy practice regulation short form में PPR 2015 कहा जाएगा। 2015 was enforced by the Pharmacy Council of India to regulate the pharmacy practice in India. Okay, ये बात क्लियर है हमको। अब क्या क्या आ गए हैं रेगुलेशन में? As per the rules dispensing of drug should be carried by a qualified registered and pharmacist, qualified registered pharmacist only. Drug को कौन डिस्पेंस करेगा? सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइड रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, उसके अलावा कोई और डिस्पेंस नहीं करेगा। रेंटिंग ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, अपना सर्टिफिकेट किराए पर देना to pharmacy owners are strictly prohibited, आप रेंट पर नहीं दे सकते, ठीक है ना। ये एक अब गैर कानूनी, अब क्या मतलब शुरू से ही था, आप रेंट नहीं दे सकते। The pharmacist who rented their registration certificate without attending dispensing service, अगर किसी फार्मासिस्ट ने, अ, रेंट पर, किराए पर दे दिया है और खुद वहां पर सर्विस नहीं दे रहा है, कंसीडर्ड एज मिसकंडक्ट, वो ये मिसकंडक्ट में काउंट किया जाएगा and subjected for cancellation of their registration certificate permanently, और उसका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट परमानेंटली कैंसिल हो सकता है। The pharmacist during working time should wear a white clean apron, जिस समय वो काम करेगा यानी कि ऑफिस में, मतलब अपने, अ, फार्मेसी में होगा, व्हाइट क्लीन एप्रॉन पहनेगा, ब्लैक बेज प्लेट, एक नेम प्लेट होगी जिसमें कि उसका नाम लिखा होगा and registration number of pharmacist लिखा होगा, यानी कि एक जैसे काले वाले प्लेट होती है उसमें नाम और नीचे रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा रहेगा उसका। The registration certificate should be displayed visible to the public, है ना। हम लोगों ने देखा होगा, अ, जब मेडिकल स्टोर वगैरह जाते हो तो एक वो पड़ा, टंगा रहता है जिसमें फार्मासिस्ट का नाम, नंबर और पूरा जो लाइसेंस उसको मिला होता है वो पूरा सामने रहता है, ठीक है ना। तो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो होता है वो सामने उसको डिस्प्ले करना है। Along with dispensing service pharmacist should provide their professional service like patient counselling. Dispensing service के अलावा वो अपनी प्रोफेशनल सर्विस भी देगा, जैसे कि patient counselling, adverse drug reaction reporting, primary care to all uncomplicated simple illness, ठीक है ना, जो सिंपल इलनेस है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, उनका ध्यान रखेगा। For this purpose a separate cell should be arrange within the pharmacy. एक सेल मतलब एक अलग से कमरा रहेगा, पेशेंट आते हैं तो उनको आप डिस-, आप बात करेंगे, डिस्कस करेंगे और उनको आप क्या देंगे, सलाह मशवरा देंगे। Pharmacist may charge consultation fee for their professional service, वो चार्ज कर सकता है, मे चार्ज, नॉट कंपलसरी, है ना, चार्ज कर सकता है, भाई ठीक है हम आपको सर्विस दे रहे हैं, आप कहीं बाहर जाते हो, ठीक है, किसी बड़े हॉस्पिटल में जा रहे हो, आपको पाँच सौ रुपये फीस पड़ रही है, तो आप एक फीस चार्ज कर सकते हो, ठीक है। If any case of drug dispensing carried by unqualified person, अगर कोई अनक्वालिफाइड पर्सन ड्रग को डिस्पेंस कर रहा है instead of qualified pharmacist, public may lodge their complaint. ऐसी अवस्था में पब्लिक कंप्लेंट कर सकती है against the pharmacist directly to the registrar state और central pharmacy council under the section fourteen B, ठीक है, फोर्टीन बी के तहत वो, अ, रजिस्ट्रार जो होता है स्टेट का फार्मेसी का उसको कर सकता है या पीसीआई को कर सकता है। ऑफ चैप्टर नाइन, ऑफ पीपीआर 2015 है, चैप्टर 9 में ये मेंशन है, for the violation of section 42 of pharmacy act 1948। तो ये जो चैप्टर थे 9, उसको तोड़ करके सिंपल परिभाषा में कन्वर्ट कर दिया गया है, ठीक है। और वही चीज हमको यहाँ पढ़नी है, क्योंकि पूरा पढ़ने बैठ जाओगे तो बहुत लेंदी है वो, ठीक है ना। तो ये केवल तुम्हें 8 बात है ये, और वो पहले वाले में, पहले चैप्टर में डेफिनेशन तुमको याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा इस चैप्टर में मतलब पीपीआर 15 में कुछ नहीं है। अब इसके अलावा जो तुम्हें चीज जाननी है वो है अपने mind nurture ऐप के बारे में, बहुत जरूरी है, ठीक है। बहुत से बच्चे इससे फायदा ले रहे हैं, काफी सारे बच्चे इससे जुड़ चुके हैं जो कि इससे प्रॉफिट ले रहे हैं, उनके लिए फार्मेसी काफी आसान हो गई है। तो आप भी इस ऐप से जुड़िए और अपने एग्जिट एग्जाम को और फार्मेसी के एग्जाम को बिल्कुल आसान बनाइए। तो आओ जानते हैं कि इस ऐप को लेने से आप लोगों को क्या-क्या फायदा होने वाला है। तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के 10 नंबर के ये आते हैं, 10 नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से 15-20 क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके 100-150 क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.